कि जाई श्री महांकाल जाइस अब सभी का आपके अपने चैनल में एक बार फिर से बहुत सवागत आपका आपढहर है और यてिज अभी तक आपने चनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दिक यह नहीं जुड़े हैं जो चैनल से आप सब्सक्राइब करके जुड़ जाए ताकि आप गौहमें साथ सही और सठीक जानकारी मिलते रहें आज हम बात करने वाले हैं जीवन के कड़ाय सचका जीवन के रहस्मे बात का और एक ऐसी घटना का जिसको जानने के बाद आप जीवन मे बहुत आसानी से उपलग नहीं हो पाते थे क्योंकि वह यग तप और अपनी ईश्वर की प्राप्ती के लिए जंगलों में हुआ करते थे तब भ्रहमन इतने नहीं हो अकिन अब राजा को तो यग्य करवानी के लिए एक हजार आट भ्रहामनों की जरुवत थी अब उसे भ्रहामनों के उशकते है ती और कर्मकंडी भ्रहामनों के उशकते है थी अब उसी में एक संत थे जो बालिय अवस्ता में थे जिनके उम्रें 14-15 साल थी उन्हें भी उस यग्ड में बुलाया गया क्योंकि वह ब्रह्मन थे अब यग्ड शुरू हुआ है यग्ड में सभी लोग महामरत्युम्जय का और मंत्रों का जाप कर रहे हैं और वह बालक अनाराम जो है इसका उच्छारन कर रहा है तो सभी ब्रह्मनों ने देखा कि यह हम सभी मंत्रों का जाप कर रहे हैं और यह बच्चा अनाराम पढ़ रहा है यह किस तरह से हो रहा है तो थोड़ा माहूल उस बच्चे पर सभी का इंगित हो गया, सभी का बच्चे पर हाइलेट हो गया वो कि ये बच्चा अनारम क्यों पढ़ रहा है तब ही वहाँ बेटेवे संतों ने देखा कि वहाँ क्या हल चल हो रही है, उन्हें बुलाए कि क्या हुआ, तो मैंने माजरा बता है कि हम सभी मंत्रों का जाब कर रहे हैं और ये बच्चा अनारम पढ़ रहा है तो वह संत ने कहा कि आप सभी साखाओ पर दोड़ रहे हैं इस बच्चे ने जड़ पकड़ के रखिए आप एक बार फिर से समझें कि आप सभी साखाओ पर दोड़ रहें सभी मंत्र शब्दों से ही तो बन के बने हैं अनारम से ही तो मिलकर बने हैं वह बच्चे ने जड़ पकड़ के रखिए वही संधर में आपके जीवन में कहा जाता हूं कि आप इश्वर को पकड़ के रखिए साखाओ पर न दोड़े इस कहानी के उद्देशी से जो सामने आई है उसे आपको समझनी क्यों शक्ता है और इस बात को आमने दिनाने के लिए कि आपको साखाओं पर नहीं सिर्फ अपनी जड़ों को पकड़ करना वो जड़ है इश्वर का नाम इश्वर का जब वही बहुत बड़ी है यही जीवन का कड़वास है अच्छा लगो लाइक करें शेयर करें कमेंट्स करते हैं जैश्री महां का जैश्री महां का